भारत में आइफोन 8 को अधिकारित दौर पर लॉंच कर दिया गया है आइफोन 8 की लॉंचिंग के दौरां रिलाइंस कंपनी के चेर्मेन मुकेस अम्बानी के बेटे आकास अम्बानी ने जी ओफर्स के बारे में दुनिया को ब्रीफ किया इस इवेंट में एपल के CEO टीम कुट भी विडियो कंफरेंसिंग के जरीए जुड़े इस इवेंट में मुकेसंबानी भी वी वीडियो के जरीए ज़ुडे टीम कुक ने भारत में आइफोन 8 और आइफोन 8 प्लस की लॉंचिंग के लिए सुक्रिया दा किया उन्होंने नमस्ते इंडिया कहते हुए अपनी बास रूखी गुक ने कहा नई जनरेशन के आईफोन 8 और आईफोन 8 प्लस को लॉंच करते हुए वह काफी उस साहिट है हमें लगता है कि आईफोन में लगा नया ग्लास और अलूमूनियम डिजाइन आपको पसंद आएगा इसका वाइलेश चार्जिंग और नया रेटिना एस्टे डिस्प्ले भी आपको पसंद आएगा ऐसी उम्मीद है आईफोन एट में स्मार्टिस्ट और किसी स्मार्टफोन में लगी अब तक के सबसे पावरफुल चीप A11 बाइनिक इस्तमाल की गई है इसे एपन ले बनाया है टीम कूप ने कहा इसमें अब तक का बेस्ट कैमरा इस्तमाल किया गया है आईउस 11 में भारत के लिहाज से खास पीबोर्ट दिया गया है जो की 11 भारती भाषाओं को सपोर्ट करता है अब आईफोन से 11 भाषाओं में समार्ट करना मुम्किन होगा टीम इंडिलिंग्स झाल